5 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को देश भर के सिनेमाघरों में रिलीज हुई फिल्म Hum Aapke Hai koun अपने समय की ब्लॉकबस्टर हिट मूवी थी। और माना जाता है कि उस जमाने में दर्शकों को वापस सिनेमाघरों में लाने का श्रेय इसी फिल्म को जाता है। दरअसल उस समय आने वाले फिल्में ज़्यादा चल नहीं रही थी। सिनेमाघर लगभग खाली रहने लगे थे, लेकिन Hum Aapke Hai koun फिल्म ने रातों रात सिनेमाघरों को भर दिया। यह एक बिलियन से ज़्यादा का कलेक्शन करने वाली पहली बॉलीवुड फिल्म थी। ये फिल्म भारतीय मूल्यों, परंपराओं और रोमांस पर आधारित थी। Hum Aapke Hai koun फिल्म में सलमान खान के किरदार प्रेम ने सबका दिल जीता। प्रेम के किरदार पर आज भी लोग प्यार लुटाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि फिल्म डायरेक्टर सूरज बड़जात्या प्रेम के किरदार के लिए अभिनेता आमिर खान को कास्ट करना चाहते थे, लेकिन कुछ कारणों से आमिर ने फिल्म के लिए मना कर दिया। तब सूरज ने सलमान खान को अप्रोच किया और आज जैसा कि हम सब जानते हैं, इस फिल्म ने एक्टर सलमान खान को रातों रात हिट कर दिया। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक माधुरी दीक्षित को फिल्म में निशा के किरदार के लिए ढाई करोड़ रुपए से ज़्यादा फीस मिली थी। ये पहली हिंदी फिल्म थी जिसने बॉक्स ऑफिस पर एक अरब से ज़्यादा का कलेक्शन किया था। बॉक्स ऑफिस इंडिया ने इसे आधुनिक युग की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बताया। इसने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उस साल सूरज बड़जात्या को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार भी मिला था। माधुरी दीक्षित ने मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पूजा के किरदार के लिए कई अभिनेत्रियों को अप्रोच किया गया था, लेकिन कोई भी हीरोइन फिल्म में सलमान खान की भाभी का किरदार नहीं करना चाहती थी। तब अभिनेत्री रेणुका शहाणे ने इस किरदार के लिए हाँ की और सलमान और रेणुका की फिल्म में जुगलबंदी ने दर्शकों का दिल जीत लिया। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक जिस दिन रेणुका शहाणे के किरदार का सीढ़ियों से गिरने का सीन शूट होना था, उस दिन सूरज बड़जात्या इस सीन के लिए बार बार उनसे सॉरी कहते रहे। ऐसे ही जिस दिन एक्ट्रेस बिंदु के किरदार को थप्पड़ लगने वाला सीन था तो उन्होंने इस सीन के लिए बिंदु से भी कई बार माफी मांगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Hum Aapke Hai koun लोगों की सोच से बड़ी फिल्म साबित हुई। फिल्म की कहानी, सेट और गाने लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए। फिल्म का क्रेज ऐसा था कि थिएटर्स तक को शादी के हॉल जैसा सजाया जाने लगा और तो और स्क्रीन के चारों ओर फूलों से डेकोरेशन करके लाइट बल्ब से इसे सजाया जाता था। यहाँ तक कि बहुत से सिनेमाघरों को बड़जात्या ने अपग्रेड कराया ताकि लोग अच्छी स्क्रीन और ऑडियो के साथ फिल्म का मजा ले सकें।